हेले वरीपन, आई होब आप अपलोग से बच्चे होंगे, आप लोग अधा दो जो आप लोग का नर्सिंग कॉलेज या पी के नर्सिंग कॉलेज जो मानेता रद्द कर दी गई थी, उसी को लेकर सबसे बड़ी ख़वर है आप लोगता दो मत पर दिन 241 नर्सिंग कालेज जो की मानने था इंडियन नर्सिंग काउंसिली ने खत्म कर दी थी उसी को ले करने उचे आप लोगता नर्सिंग कालेज के लवटाने होंगे चात्रों के दस्तावेज इंडियन काउंसिल से अपिल की जा रहे है कि हमारी डाकुमेंट जमा हुए है वेरिफिकेसन के लिए या जो हमारी फीस जमा हुए पैसे जमा हुए है उनको कब तक वापिस करवाया जाएगा है सबसे बड़ी ख़वर निकल के आ रही है पिछली वीडियो में बता गया है वह सवाल का जवाब दे दिया था तो उनकी मानता फिर से रिन्यूग कर दी जाएगी आप लोग ता दुमद्दपति पर 4,000 से ज्यादा चात्रों को जमा की गई है फीस ज्याद दीएगा 4,000 ऐसे चात्रों है जो नर्सिंग कॉलेजों की फीस जमा कर दिये हैं क्या है मामला बहुत लोग नहीं पता होगा इंडियन नर्सिंग काउसिल मदपदी रजिटार काउसिल ने इन कालेजों की मानता निरस्त कर दी है जाच में पाय गया तक सभी कॉलेज फरजी डिगरी देते हैं यहनी सभी कालेजों को पता गया तक सभी फरजी डिगरी देते हैं कर suspense बना को कि जो एडिवीशन लिए हैं जो 20 समेश्टर में फसे उनका क्या होगा जिनकी कालेज मानता रद की है फर्जी डिग्री दे हैं क्या मानता उसको कहीं पे apply करते हैं फौर्म भरते हैं तो उसकी मानता रहे कि नहीं रही उस college भी करता है इसलिए मानता रद की है मैंने मौके college आप नर्सिंग के लिए 30,000 रुपए फिस दी है यानि उनके डाकुमेंट जो है मिल गए लेकिन क्या है वह आपस नहीं हो दूरगा चवहान इस्टूडेंट उनके द्वारा बोला जा रहा है मैंने राजदीप college आप नर्सिंग म 10,000 रुपए जमा के थे बाद में पता चला कि मानतार नहीं है पैसे वापस मांगे तो 5,000 रुपए लवटा दिया लेकिन 5,000 अभी बाकी है यह मानसी इस्टूडेंट है उनके द्वारा बोला जा रहा है दस्ताविल लवटाने के लिए आदिश क्या इस्टूडेंट कोई जो भी और अपडेट होगा आप लोग को बता दिया जाएगा जो भी सवाल हो आप लोग कमेंट कीजिए यह इस्टाग्राम पर आके पूछ सकते हैं ठीक है आप लोग रिप्लाई जरू किया जाएगा